नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Intelligent Investment चैनल में स्वागत है। तो आज के वीडियो में बात करेंगे कल यानी 18 मार्च कौन सी Cryptocurrency आपको बाय करनी है या फिर होल्ड और सेल, इसका पूरा Analysis हम आज के वीडियो में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप नए हो, आपने अपना Cryptocurrency अकाउंट ओपन नहीं किया तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए, वहाँ से अपना फ्री Cryptocurrency अकाउंट ओपन कर सकते हो। साथ ही आप साइन अप बोनस भी कमा सकते हो। तो ये हम फर्स्ट करेंसी जो बिटकॉइन से हम शुरुआत करते हो, तो पहले हम बिटकॉइन का Analysis करेंगे कि 24 आवर्स में बिटकॉइन कहाँ तक जा सकता है। बीटीसी की अगर हम बात करें तो जैसे मैंने सेकेंड हाफ में बताया था कि इसकी सेलिंग अराउंड होगी 44, 45 के अराउंड, आसानी से सेलिंग हो गई। और बाइंग की बात करें तो 42 और 44 के अराउंड इसी। और फर्स्ट हाफ में जैसे मैंने बताया था कि 40 से लेकर 42 के अराउंड फर्स्ट हाफ रहेगा, इसी में आपको बाय करना है। और फर्स्ट हाफ में आ चुकी है करेंसी, तो आप क्या करना है, ये देखिए वेट कीजिए, डेफिनेटली थोड़ी बहुत बिटकॉइन डाउन जा सकता है। करंट प्राइस में भी आप ले सकते हो, लेकिन स्मॉल क्वांटिटी बाई कीजिए। मान लीजिए अभी आपने Cryptocurrency बाई की यानी बीटीसी 41 से बाई कीजिए और 38 का टारगेट रख सकते हैं डाउन साइड का। इतना नहीं जाएगी, लेकिन जाएगी तो डेफिनेटली आपको प्रॉफिट होगा, क्योंकि उसका एवरेजिंग करेंगे तो 45 आसानी से जाने वाली है। और सेलिंग कब किस प्राइस में करनी है, देखिए 42 से 45 के अराउंड सेलिंग होगी। ये मैक्स सेलिंग मैं आपको बता रहा हूँ। अगर थोड़े बहुत भी आप प्रॉफिट में तो मैं आपको 4 या 5 करेंसी बता रहा हूँ। मान लीजिए यहाँ से अगर आपको प्रॉफिट हो रहा है, वहाँ जिस प्राइस में मैंने आपको करेंसी बताई उस प्राइस में वो आ चुकी है, तो इस यहाँ प्रॉफिट बुक करके वहाँ अपनी पोजीशन ले सकते हो, डेफिनेटली आप प्रॉफिट कमा सकते हो। लेकिन देखिए जिस प्राइस में मैं आपको बता रहा हूँ उसी प्राइस में आपको बाई करना है, और जिस प्राइस में आपको सेल करने के लिए बता रहा हूँ उसी प्राइस में आपको सेल करना है। यूएसडीटी का ज़्यादा कुछ नहीं बताता, 74 और 72 के अराउंड बाई कीजिए और 75 से लेकर 77 का टारगेट रखिए। डेफिनेटली 24 आवर्स में दो ट्रेड से आप प्रॉफिट कमा सकते हो। एच बार की हम बात करेंगे तो देखिए 90 से 20 के अराउंड बाई कीजिए। अभी प्राइस में बाई मत कीजिए क्योंकि नई करेंसी इसकी ओपनिंग ही वहाँ से हुई तो रिस्क भी होती है। एडीए की हम बात करते हैं, जैसे काफ़ी दिनों से मुझे कमेंट आ रही थी कि भाई एडीए का बताओ, काफ़ी पैसे लग चुके हो, क्या होगा। जैसे मैंने बताया था कि 2 या 3 दिन लग सकते हैं, लेकिन मैंने सेलिंग का टारगेट वही से बताया था कि देखिए 85 से 90 आसानी से करेंसी जाएगी, और देखिए 95 भी टच हो चुकी है। तो अब क्या करना है, देखिए जिन्होंने भी अभी एवरेजिंग हो चुका है 85 से बाई किया तो 95 में सेल किया होगा, अगर नहीं किया तो डेफिनेटली कर सकते हो।
क्योंकि ये करेंसी फिर से गिरने वाली है। तो बाई किस प्राइस में करनी चाहिए? ये देखिए बाय अगर करनी है ना ये करेंसी तो देखिए सेवेंटी और सेवेंटी फाइव का टारगेट रखेंगे, सेफ टारगेट है, क्योंकि ये अगर ये करेंसी पंप हो चुकी है तो डम अगर होती है तो देखिए जैसे मैंने फर्स्ट टारगेट आपको बताया सेवेंटी सेवेंटी फाइव, नीचे अगर जाती है तो देखिए फिफ्टी के आसपास भी जा सकती हो। तो ये फर्स्ट बाइंग प्राइस है, तो इसी प्राइस में आप बाय कर सकते हो। यहाँ से सेलिंग होगी तो सेल भी कर सकते हो, डेफिनेटली आप प्रॉफिट कमा सकते हो, लेकिन बाय मत कीजिए अभी भी। सेकंड जो है देखिए ई एन जे की बात करेंगे तो जैसे मैंने कहा था कि जैसे ही 200 डाउन जाते हैं तो 180 टच कर सकते हैं, लो 184 का बना है, यानी अभी भी थोड़ी ऊपर बहुत चल रही है। तो क्या करना है, अगर 24 आवर्स की ट्रेड की हम बात करें तो आपको ये करना है कि 160 के अराउंड बाय कीजिए, सेफ प्राइस है। 150 लोएस्ट जाएगा और 120 सबसे लो है इसका, ये सबसे लोएस्ट प्राइस है और ये इसके अराउंड आपको बाय करना है। और फर्स्ट यहाँ से अगर बाय करना है देखिए 180 का टारगेट है, यहाँ से शुरुआत कर सकते हो, 120 तक एवरेजिंग आप कर सकते हो, शॉर्ट में बता रहा हूँ। तो इसका ज़्यादा कितना रिटर्न मिल सकता है, देखिए जैसे मैंने कहा था कि 200 एक करेंसी जैसे ही क्रॉस करती है 220 के अराउंड तो डेफिनेटली 300 से लेकर 400 तक आसानी से जा सकती है। तो प्रॉफिट आपको दुगना हो सकता है, लेकिन एक या दो दिन का नहीं, काफ़ी वक्त लग सकता है, टू या थ्री वीक का लग सकता है। तो उसी अराउंड आप ये करेंसी बाय कर सकते हो। सेकंड जो है देखिए मैटिक में ज़्यादा रिस्क ना लो तो ये अच्छा है, क्योंकि ये पंप और डंप दोनों हो रही है करेंसी, तो आपके पोजीशन ये देखिए कोई नहीं बता सकता। मान लीजिए मैंने आपको थर्टी में बाई किया, आप थर्टी फाइव में चला गया, प्रॉफिट हो गया, लेकिन थर्टी में आपने बाई किया टेन पर भी जा सकती है करेंसी, तो ज़्यादा रिस्क है। तो सेफ जो मैं आपको करेंसी बता रहा हूँ वही बाई कीजिए। एक्स आर पी पी की बात करें तो थर्टी टू के अराउंड बाई कीजिए, थर्टी फाइव थर्टी एट के अराउंड सेल कर सकते हो। नीम की बात करें तो जैसे मैंने कहा था जिन्होंने भी नीम ली इस प्राइस में फिफ्टी के अराउंड, अभी यहाँ चल रही है, डेफिनेटली यहाँ बाइंग होने वाली है। और सेलिंग की बात करो तो यह होगी फोर्टी के अराउंड सेलिंग होगी और फोर्टी फाइव के। थोड़ा बहुत वक्त लग सकता है क्योंकि ये करेंसी डंप हो चुकी है, तो काफ़ी टाइम लग सकता है क्योंकि क्रिप्टो मार्केट भी इतना ऊपर नहीं, अभी डाउन चल रहा है, तो लगभग टू वीक्स मैक्सिमम लग सकती है। लेकिन अगर रिकवर होता है मार्केट तो एक या दो दिन में भी लगभग ट्वेंटी फाइव से लेकर थर्टी परसेंट का उछाल इस करेंसी में आ सकता है। नेक्स्ट जो करेंसी है देखिए बैट, जैसे मैंने कहा था कि देखिए जैसे ये करेंसी सिक्सटी के अराउंड जाती है और वहाँ से थोड़ा ऊपर जाती है तो एक करेंसी आसानी से नाइन्टी तक टच हो सकती है।
क्योंकि ये अपना फर्स्ट हाफ छोड़ चुकी है, लेकिन अब ये थोड़ी बहुत सेलिंग हो रही है। तो देखिए डेफिनेटली अगर यहाँ से सेलिंग हो रही है तो ये सिक्सटी के अराउंड जा सकती है। तो बाइंग कितनी करनी है आपको, ये देखिए सिक्सटी फाइव का मिड रखेंगे, सिक्सटी फाइव के अराउंड आप बाय करेंगे तो अच्छी बात है। और लोएस्ट टारगेट देखिए अभी फर्स्ट हाफ में बता रहा हूँ आपको सिक्सटी फाइव से लेकर लोएस्ट हाफ इसका है थर्टी फाइव के अराउंड, सबसे lowest thirty five. In between averaging अगर होती है तो फोर्टी फाइव से फिफ्टी के अराउंड हो सकती है, यहाँ तक लोएस्ट जा सकता है और सबसे लोएस्ट रहेगा थर्टी फाइव। तो ये हो गई बाइंग प्राइस। सेलिंग प्राइस वही रहेगी, सिक्सटी से शुरुआत होती है, थर्टी फाइव में जाता है तो फिफ्टी का सेलिंग प्राइस रहेगी। अगर वहाँ से ऊपर है फोर्टी फाइव फिफ्टी तो सिक्सटी एट्टी और हंड्रेड के अराउंड आप टारगेट रख सकते हैं। इन बिटवीन प्राइस में आप सेल कीजिए, डिपेंडिंग है आपकी बाइंग और सेलिंग प्राइस का डिफरेंस। ट्रॉन की बात करें तो जैसे मैंने कहा था three point two, three point five के अराउंड बाई कीजिए और थ्री पॉइंट एट या फोर का टारगेट रखिए, डेफिनेटली ट्रॉन प्रॉफिट देगा। आप देख सकते हो फोर पॉइंट वन प्राइस आ चुकी है, यानी कि ट्रॉन पंप हो रही है। तो टारगेट क्या रह सकता है, देखिए इसका टारगेट रहेगा, ये देखिए सेलिंग का फोर से लेकर फोर पॉइंट फाइव के अराउंड हो सकता है, मे बी अभी भी थोड़ा उछाल आ सकता है, यानी अभी भी पाँच परसेंट या दस परसेंट भी बढ़ सकती है करेंसी। लेकिन बाइंग आपको मैंने जैसे कहा है कि थ्री पॉइंट टू से लेकर थ्री पॉइंट फाइव के अराउंड ही करनी है, इसके ऊपर प्राइस में बाय मत कीजिए। बाय इसके ऊपर तभी करिए जब ये करेंसी फोर पॉइंट फाइव के अराउंड जाएगी, तभी हमारा फर्स्ट और सेकंड हाफ इसका लगाना पॉसिबल होगा। वी चेन की बात करें तो जैसे मैंने बताया कि ये देखिए ये करेंसी जिन्होंने भी ली है ना इस प्राइस में, तो डेफिनेटली आपको वेट करना है, क्योंकि यहाँ से सेलिंग जब होगी तो यहाँ तक जा सकती है मिनिमम। तो बाइंग प्राइस जो रहेगी वो है फोर से लेकर फोर पॉइंट फाइव। अगर जिन्होंने छः में बाई की, की है तो डेफिनेटली आप वेट कीजिए फोर पॉइंट फाइव का, या आप एवरेजिंग कीजिए। लेकिन अभी जो नए है तो डेफिनेटली मैं आपको बता सकता हूँ कि फाइव से नीचे जा नहीं रही है, तो आपकी फर्स्ट बाइंग प्राइस रहेगी फाइव के अराउंड, सेफ बाइंग प्राइस है और सबसे लोएस्ट रहेगी थ्री प्राइस के अराउंड। जो cryptocurrency अगर क्रैश होती है इन बिटवीन तो यानी बहुत निगेटिव न्यूज़ आती है, मार्केट पूरा गिरता है, तो ये थ्री के अराउंड जा सकते, थ्री या टू के अराउंड, तो लॉस नहीं है। लेकिन जिन्होंने छः में बाई कीजिए किए तो डेफिनेटली आप वेट कीजिए डाउन का, एवरेजिंग जब भी होगा आपको प्रॉफिट होगा। इथेरियम की बात करें तो देखिए इथेरियम ये देखिए इस प्राइस में बाई कीजिए। कौन सी प्राइस है? वन थर्टी के अराउंड है और सेलिंग का टारगेट यहाँ रखिए, यहाँ रखिए। ये फर्स्ट हाफ है और ये सेकंड हाफ क्रॉस होता है, तो इन बिटवीन प्राइस में बाय और सेल कर सकते हो। यानी कि अभी one thirty one, one thirty के आसपास आप इथेरियम डेफिनेटली बाय कीजिए। सबसे लोएस्ट अगर बाइंग प्राइस बताइए ये तो ये देखिए वन लाख टेन थाउजेंड के अराउंड है और वन ट्वेंटी कॉमन है, वहाँ से ऊपर जाती है। वो वन थर्टी इसका फर्स्ट हाफ है तो वहाँ से तो नीचे नहीं जा सकती, वन थर्टी के ऊपर ही रहेगी। तो आप इसी प्राइस में बाय और सेल कीजिए। ये देखिए कि काफ़ी करेंसी है अगर बताएं जाओ तो आखिरी में जो बता रहा हूँ, क्योंकि ये भी करेंसी काफ़ी लोगों ने ले चुके हैं रेन के बारे में। तो रेन के बारे में अगर हम देखेंगे तो इसकी बाइंग प्राइस है देखिए एट्टी सबसे अच्छी बाइंग प्राइस है, सबसे डाउन और लोएस्ट अच्छी प्राइस है, सेफेस्ट है सिक्सटी। इन बिटवीन प्राइस में आप रेन बाई कीजिए, अच्छी बात है। सेलिंग का टारगेट रखिए, जो सिक्सटी का राउंड लेंगे वो, वो रखेंगे एट्टी और हंड्रेड का राउंड, लेकिन वक्त लग सकता है क्योंकि ये करेंसी डंप हो रही है। एट्टी में बाई कीजिए, सिक्सटी तक आप वेट कर सकते हो एवरेजिंग का। तो अगर यहाँ से ऊपर जाते हो तो एटी फाइव और नाइन्टी में कम प्राइस में आप सेल कीजिए और हंड्रेड तक वेट कर सकते हो, लेकिन वन वीक या टू वीक का टाइम लग सकता है इस करेंसी में। देखिए अगर आपको किसी और करेंसी के इंफॉर्मेशन चाहिए, देखिए Top 100 करेंसी में इन्वेस्ट कीजिए, वहाँ से ऊपर मत कीजिए, ज़्यादा रिस्क होती है। तो उसी करेंसी के बारे में मुझे पूछ सकते हो क्योंकि उसका मैं बता सकता हूँ, लेकिन वहाँ के ऊपर करेंसी है देखिए उनका कोई Analysis नहीं होता, वो पंप और डंप हो चुकी होती है। यानी कि एक रू-, वन रुपीज़ प्राइस की करेंसी सौ में भी जा सकती है और सौ की वन रुपीज़ में भी आ सकती है, तो वो रिस्क होती है Top 100 के बाहर की करेंसी का, तो थोड़ा बहुत मुश्किल है उनके प्राइस प्रिडिक्ट करना। तो अगर आपको कोई परेशानी आती होती हो तो मुझे कमेंट के ज़रिए बता सकते हो, मैं हर कमेंट का जवाब देता हूँ। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.